हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं sadhana Pandey margdarshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, मैं बात करूंगी karva chauth visarjan की सही विधि क्या है। देखिए, सही विधि विसर्जन की अति अनिवार्य है। जैसे आप भगवान को आह्वान कर बुलाते हैं, उसी प्रकार उनका विसर्जन यानी उनको विदा करना भी अति अनिवार्य है। तो सिर्फ आपने उनका आह्वान किया, पूजन किया और यदि सही से विसर्जन नहीं करेंगे तो निश्चित रूप से आपको आपकी पूजा का संपूर्ण लाभ नहीं मिलेगा। कैसे नहीं मिलेगा कि जब आपने किसी को बुलाया तो उनको सही प्रकार विदा करना अनिवार्य है। यदि आप इस प्रकार छोड़ करके और अपने खाने पीने लगे, अपने कार्यों में मगन हो गए, तो निश्चित रूप से जब देवी देवता आपकी प्रतीक्षा करेंगे तो आपको आशीर्वाद देने का तो सवाल ही नहीं उठता है। तो विसर्जन में क्या चीज़ें आपको रात को उठानी है, चौकी को क्या करना है, रात को उठा लेना है या फिर नहीं उठाना है, किस प्रकार आपको करना है, संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो से प्राप्त होगी। कलश में यदि आपके यहाँ गेहूं, चावल या फिर ड्राई फ्रूट यदि भरा जाता है तो उसका क्या करना है, कपड़ा है यदि आपने चढ़ाए हैं या फिर चौकी पे बिछाए हैं तो उसका क्या करना है, हल्दी, सुपारी, दक्षिणा, फोटो, मूर्ति, करवा, चावल, जो सरई लगाई जाती है वो क्या करना है, कलश के पानी का क्या करना है, नारियल का क्या करना है, संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो से प्राप्त होगी। दोस्तों, सबसे पहली चीज़ तो ये जान लें कि जब आपकी पूजा संपूर्ण हो जाए, आप पूजा करके और चंद्र पूजन के बाद जो है आप एक काम करें, सबसे पहले तो आपको विसर्जन का अक्षत डालना है। विसर्जन का अक्षत मैंने आपको बताया था पिछली बार जो नवरात्रि विसर्जन था उस पर भी आपको समझाई थी कि विसर्जन करना क्यों अनिवार्य है। देखिए, थोड़े से चावल और फूल लेकर जैसे मैंने आह्वान करना अपनी वीडियो में आपको बताया था, उसी प्रकार चावल फूल हाथों में ले लें, लेकर के हाथ जोड़ के कहें कि हे भगवान। देखिए, विसर्जन के चावल जो है आप फोटो पे न छोड़ें, मूर्ति पे न छोड़ें, क्योंकि फ़ोटो मूर्ति जो है हम अपने घर में रखते हैं, पूजा स्थान में रखते हैं, और यदि आप फ़ोटो या मूर्ति का विसर्जन करते हैं तो ये चीज़ें बिल्कुल गलत है। हर बार नई फ़ोटो मूर्ति न लाएं, जो फ़ोटो फ़ोटो या मूर्ति आपके पास है आप उन्हीं से पूजन करें, वही अच्छा होता है। तो विसर्जन के चावल जो है फ़ोटो मूर्ति को छोड़ करके आपको कलश पे डालना है। गौरी गणेश का भी विसर्जन नहीं किया जाता है क्योंकि विघ्नहर्ता विघ्नों को हरने वाले हैं, तो उनका विसर्जन भी नहीं किया जाता है। तो कलश के ऊपर जो है आपको डाल देना है चावल। और यदि किसी कारण से आपको फ़ोटो विसर्जन करना है, आप जो है पूरे वर्ष करवा माता की पूजा सेवा नहीं कर पाते हैं या फिर घर में नहीं रख पाते हैं, तो आपको उनका विसर्जन करना है, तो आप हाथों में चावल और फूल ले करके हाथ जोड़कर कहें, हे देवता, मैंने karva chauth व्रत के पूजन के लिए आपका आह्वान किया था, अब आप अपने स्थान को लौटे और मेरे जो द्वारा किए गए पूजा पाठ हैं उनको, उनका जो है कि मुझे पुण्य फल प्रदान करें, मुझसे जो गलती हुई है वह क्षमा करें। हे देवता, मैंने मंत्रहीन, क्रियाहीन और भक्तिहीन जो पूजन किया है वह सब आपकी कृपा से पूर्ण हो। ऐसा बोलते हुए विसर्जन के चावल अक्षत पे छोड़ देना चाहिए, क्योंकि आप जानते हैं जो कलश होता है उसमें हम संपूर्ण देवी देवताओं का आह्वान करते हैं, तो वो चावल छोड़ दें। फोटो या मूर्ति यदि आपको नहीं रखना है तो आप उनके ऊपर भी विसर्जन के चावल छोड़ दें। सब मिलाकर आप समझिए विसर्जन के चावल उन्हीं पे छोड़े जाते हैं जिनको हमें विसर्जन करना होता है।
अब जो आप जो भोग प्रसाद चढ़ाए हैं उनको निकाल लें, उनको हटा लें। जैसे कि आप जो फल चढ़ाए हैं वो हटा लें, मिठाइयाँ हैं या फिर जो अन्य पकवान बनाकर आप चढ़ाते हैं वो सारे हटा लें। उनमें से कुछ चीज़ें जो है आप दान भी ज़रूर करें, कुछ चीज़ें सासू माँ को दो यदि वो आपके पास हैं तो, और कुछ चीज़ें आप अपने परिवार साथ परिवार के साथ खा लें, भले ही थोड़ा थोड़ा सही, लेकिन कुछ चीज़ें दान ज़रूर करें। अब बात करते हैं कि जो आपने चावल या गेहूं करवे में भरा हुआ है, कलश पे रखा हुआ है, तो उनका क्या करें। देखिए, उनका भी दान किया जाता है। यदि आपके यहाँ ब्राह्मण आते हैं तो उनको दान कर सकते हैं, किसी ज़रूरतमंद को दान कर सकते हैं, या फिर आपको लगता है कि कोई मिलेगा नहीं देने के लिए तो आप जो है इन्हें चिड़ियों को खिला सकते हैं। कलश पे, कलश के नीचे जो आप चावल रखते हैं उनका भी यही काम करें। जो कपड़ा आप चौकी पे बिछाते हैं उस कपड़े को आप पुनः जो है अन्य पूजा पाठ में इस्तेमाल कर सकते हैं, उन्हें दान करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। हल्दी, सुपारी, दक्षिणा इत्यादि जो कलश में डालते हैं उनको आप ब्राह्मण को दान दे सकते हैं या फिर मंदिर में भिजवा सकते हैं। फोटो मूर्ति को मैंने बताया कि आप खुद के पास भी रख सकते हैं। और कलश के जल का आप क्या करें तो कलश के जल को आप सबसे पहले तो उठा करके पूरे घर में इसे छिड़कें, क्योंकि आप जानते हैं कलश में जो रखा हुआ जल है उसे, उसमें दैवी शक्तियाँ होती हैं, तो उनको छिड़कने के बाद जल को आप जो किसी गमले, किसी पौधे में डाल दें। पैरों के नीचे जल बिल्कुल नहीं आना चाहिए। और सबसे महत्वपूर्ण बात कि चौकी आपको कब हटानी है, तो देखिए विसर्जन विधि तो मैंने आपको बताई, वो आपको खाना खाने से पूर्व रात को ही विसर्जन विधि संपूर्ण कर लेनी है। और कलश की चौकी को कब हटाएं, तो चौकी को आप सुबह हटाएं, लेकिन विसर्जन आपको रात का करना अनिवार्य है। कुछ लोग जो है वह गलत काम करते हैं, गलत ये करते हैं कि स्वयं के जो अपने कामकाज है उसमें मस्त हो जाते हैं और विसर्जन भगवान का करते हैं सुबह। तो देखिए, जिस चीज़ में आप रात में भगवान की ना तो सेवा कर सकते हैं, ना पूजा कर सकते हैं, ना दीप प्रज्वलित कर सकते हैं, ना वहाँ बैठ कर के जागरण करेंगे, ना भजन गाएंगे, तो फिर भगवान को वहाँ छोड़ने का कोई अर्थ नहीं है। तो तात्पर्य ये है कि आप जो है भगवान का विसर्जन जो है चंद्र पूजन के तुरंत बाद कर दें और उसके बाद आप खाना वगैरह जो भी खाना है वो खाएं। और रही बात चौकी की, तो जैसे दीपक वगैरह जल रहा है तो दीपक वगैरह जलने दें। और जो खाने पीने की चीज़ें हैं, जैसे कि मैंने बताया कि मिठाई है, फल है, तो ये सारी चीज़ें उठा लें। और एक करवा तो हम ऐसे ही उठा लेंगे चंद्रदेव को जल देने का, दूसरा करवा जो है वो सासू माँ को जाता है। तो सासू माँ को जाने वाला जो करवा है उसे उठाकर यदि आपकी सासू माँ आपके साथ रहती हैं तो आप उन्हें हाथ के हाथ दे करके और तब जो है अपना जो खाने पीने का काम है वो करें। और जो आप श्रृंगार की सामग्री चढ़ाई होती हैं, तो यदि आपने सास की थाली में जो चढ़ाया है वो तो सास को ही जाएगा। और यदि आपकी सास नहीं है या फिर किसी कारण से आप दूर रहते हैं तो जो सामग्री खराब नहीं होने वाली है उसे कहीं आराम से रख दें और जब आप सासू माँ के पास पहुँचे तो दे दें। और आपकी सासू माँ नहीं है या फिर लेने लायक नहीं है, सुहागन नहीं है, तो ऐसी स्थिति में माँ को दे सकते हैं। या फिर आपके माँ समान कोई बड़ी उम्र की महिला हो, चाची हो दादी हो, बुआ हो, जो भी हो तो आप उनको दे सकती हैं ये सामग्री। इन चीज़ों को ध्यान रखें। और कलश के ऊपर यदि आपने नारियल रखा है तो मैं बताई हूँ आपको, फिर बता रही हूँ कि कलश के ऊपर रखे हुए नारियल को कभी भी फोड़ कर नहीं खाया जाता है, उसका विसर्जन किया जाता है या फिर उसे आप लाल कपड़े में बांधकर अपनी तिजोरी में रख सकते हैं। और यदि आप जो है उनको नहीं रखना चाहते हैं तो उनका विसर्जन कर देना चाहिए। फूल या फिर आम के पत्ते जो कलश में डाले रहते हैं, जो पान के पत्ते होते हैं, उन सब का जो है विसर्जन किया जाता है, तो उन सबको उठाकर रख दें। और आप चाहें तो किसी पवित्र पेड़ जैसे पीपल वगैरह के नीचे भी डाल सकते हैं या फिर नदी में विसर्जन करें, किसी तालाब में विसर्जन करें तो ये उत्तम होता है। और यदि आप बाहर नहीं जाना चाहते हैं तो घर में ही थोड़ा सा गड्ढा खोद करके इन चीज़ों को डाल दिया जाता है। जो सरई होती है उनको भी आप चाहे तो जल में विसर्जन कर दें और चाहे तो गड्ढे खोद करके और उनके नीचे आप उसे डाल सकते हैं। और दूसरी चीज़ दोस्तों कि आप जो है अपनी जो सामग्री आप उठाए हैं वो रात को ही परिवार वालों में, जैसे कि खाने पीने की जो सामान भगवान को हम प्रसाद स्वरूप चढ़ाए होते हैं उनको उठाकर परिवार के सदस्यों में बांट दें। सासू माँ को यदि हैं तो पैर छू करके उनका आशीर्वाद लेकर के और तब जो है आप अपना भोजन इत्यादि ग्रहण करें, क्योंकि ये भी आपके व्रत का एक हिस्सा होता है। जब आपका व्रत पूर्ण हो जाए तो सासू माँ को सामग्री दें, उनका आशीर्वाद लें और तब जाके आप अपना भोजन जो है वह ग्रहण करें। ये सब काम जो है आपको करना है। अब बारी आती है कि जब आप ये सारी सामग्री उठाएंगे तो आपको ध्यान रखना है कि रात को सिर्फ आपको विसर्जन करना है, चौकी रात को बिल्कुल भी नहीं हटानी है। चौकी आपको सुबह उठाना है। सुबह उठाना है जैसे कि आप स्नान वगैरह कर लिए, पूजा पाठ कर लिए, उसके बाद जो है आप अपने चौकी के सामान को धीरे धीरे, जैसे मैंने बताया जो चीज़ें विसर्जन के लिए उनको अलग रखेंगे, फ़ोटो मूर्ति को आप अपने मंदिर में रख देंगे। यदि फ़ोटो मूर्ति की आप पूजा नहीं करना चाहते हैं, जैसे करवा माता की फ़ोटो हर साल आप लोग लाते हैं, तो ये चीज़ें होनी तो नहीं चाहिए, क्योंकि कोई भी फ़ोटो मूर्ति आप जब रख लेते हैं हर हर सालों साल उसका पूजन करते हैं तो वो अत्यधिक श्रेष्ठ माना जाता है। तो आप फ़ोटो मूर्ति को अपने मंदिर में रख लें। अब बात बारी आती है करवे का क्या करें, तो देखिए जो करवा आप चंद्र पूजन के लिए इस्तेमाल करते हैं, यदि वो पीतल का है तो आप उसको अगले साल, उसके अगले साल इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मिट्टी के बर्तन हुए, दिया हुए, चाहे दिया हुआ या फिर कलश हुआ या फिर करवा हुआ, तो जो भी मिट्टी की चीज़ें हम एक बार पूजा में इस्तेमाल कर सक कर लेते हैं उनको हम दोबारा पूजा में इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो मिट्टी के जो करवे होते हैं, चाहे तो आप उनका विसर्जन करें, चाहे तो एक साल के लिए आप उनमें गेहूँ या चावल भर, उनमें जो भरे हुए ड्राई फ्रूट वगैरह हैं तो आप वो सासू माँ को भी दें, स्वयं भी खाएं, बच्चों को भी दे सकते हैं, पति को भी दे सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। तो ये सारे काम करें आप।
और ये करवे जो है वो आप चाहे तो विसर्जन करें, चाहे तो पूरे साल के लिए आप अपने घर में इसको गेहूं या चावल भरकर घर के किसी कोने में रख दें, इससे धन समृद्धि में वृद्धि होती है। ये काम करें। और चावलों को चाहे कलश के नीचे आपने चावल रखा है, चाहे करवे पे रखा है, चाहे करवे में रखे हैं, जो भी चावल गेहूं है वो आप ब्राह्मण को दान दे, किसी ज़रूरतमंद को दे सकते हैं। और नहीं कोई आपको उपाय समझ में आ रहा है तो आप उठा करके इसको चिड़ियों को डाल सकते हैं। तो ये सारे काम जो है वो आप करें। अब बारी आती है कि जो आपने सास की थाली के अलावा गौरी जी को यदि आपने कोई श्रृंगार सामग्री चढ़ाई है तो आप स्वयं भी उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, देने वाले यानी कुछ लोगों में बांट भी सकते हैं। तो ये सारे काम आपको कर लेना है। और जो सामान रात में उठाना है वो मैंने आपको बताया कि आप जो प्रसाद है परिवार में बांटने के लिए उसको रात में ही हटा दें। वैसे भी प्रसाद को रात में यानी कि छोड़ा नहीं जाता है। कोई भी प्रसाद जब आप पूरी रात के लिए छोड़ रहे हैं और आप वहाँ पे उपस्थित नहीं हैं तो उन चीज़ों को ग्रहण नहीं किया जाता है जो आप पूरी रात के लिए छोड़ देते हैं। तो इसलिए प्रसाद को तत्काल उठा लेना, जब आपकी पूजा हो जाए, चंद्र पूजन, पति पूजन हो जाए, उसके बाद अपना जो प्रसाद है उसको हटा दें, उठा लें। अब यदि आपने भगवान को जनेऊ अर्पित किया हुआ है तो जनेऊ का क्या करें? यदि घर में कोई पहनने वाला है तो आप उन्हें दे सकते हैं, अन्यथा उनका भी जल विसर्जन कर दें। अब पान के पत्ते हैं और गौरी गणेश है, तो देखिए गौरी गणेश का विसर्जन तो नहीं किया जाता है। गौरी गणेश को उठाकर आप कहीं साफ सुथरे स्थान पे रख दें। और यदि लगता है कि आप उनकी पूजा जैसे कि हल्दी की गौरी बनाई है या फिर गोबर की गौरी बनाई है तो आप इनको किसी पौधे इत्यादि में रख दें। और गणेश जी की बात है तो गणेश जी को आप कहीं भी सुरक्षित स्थान पर रख सकते हैं। तो ऐसे ही किया जाता है क्योंकि गौरी गणेश का विसर्जन बिल्कुल नहीं होना चाहिए। गणेश जी को माना जाता है कि रिद्धि सिद्धि के दाता है, विघ्न के हरण करने वाले हैं, तो इसलिए उनका विसर्जन नहीं होता है। तो मैंने बताया कि यदि आप अलग से कोई नारियल चढ़ाए हैं चौथ माता को या फिर गणेश जी को, भगवान को, तो उन नारियल का आप इस्तेमाल फोड़ करके खाने में कर सकते हैं। और यदि आपके यहाँ दीप कलश नहीं रखा जाता, आप कलश पे नारियल रखे हैं, तो उस नारियल को आप जो है बिल्कुल भी प्रवाह कर दें या फिर अपनी तिजोरी में रखें। तो सारी सामग्री जो है इसी प्रकार करनी है। सास की थाली यदि दूर है तो आप उनको बांध करके रख लें और जब आप उनके पास पहुँचे तो दे दें, क्योंकि दोस्तों ये भी इस व्रत का एक विधान है। ऐसी मान्यता है कि जब सुहाग की जो व्रत होते हैं उसमें हम सुहाग सामग्री का दान करते हैं तो हमारे सुहाग सामग्री में सुहाग में वृद्धि होती है, पति का प्रेम हमें मिलता है। तो ये थी करवा चौथ के विसर्जन की संपूर्ण विधि। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगी। यदि विधि आपको अच्छी लगे तो आप जो है चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आपके लाइक से मुझे बहुत प्रेरणा मिलती है, तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके margdarshan परिवार का हिस्सा बने। उम्मीद करती हूँ जानकारी आपको पसंद आएगी। धन्यवाद।